तो नमस्कार, मैं आपका दोस्त अमित, स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से। आपके प्यार और आपके रिस्पेक्ट के लिए मेरे स्टूडेंट्स तहे दिल से शुक्रिया। गाइज, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे कि जो बच्चे 2024 के अंदर हरियाणा की किसी भी यूनिवर्सिटी बैचलर ऑफ एजुकेशन अपने सेकंड ईयर के एग्जाम देंगे तो जो उनका सबसे इंपॉर्टेंट, अ, एक सब्जेक्ट है असेसमेंट फॉर लर्निंग, उसके कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है और कौन से इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो आपके 2024 के अंदर आपके कॉन्सेप्ट के हिसाब से आ सकते हैं, उसके लिए हम क्या इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो गाइस, डिस्कशन करने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट, अगर आपके पास टाइम नहीं है और आप वर्किंग है, कहीं भी जॉब करते हैं, अपना बिजनेस करते हैं और साइड बाय साइड जो है अपना बैचलर ऑफ एजुकेशन कर रहे हैं, तो आपके लिए जो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जो हैंडमेड नोट्स हैं वो बहुत ही रीजनेबल प्राइस, प्राइस पर अवेलेबल हैं। जो नंबर नीचे शो हो रहा है आपका triple nine six zero six zero seven eight five पर हाई का टेक्स्ट करेंगे और पेमेंट के जस्ट बाद वो आपको मिल जाएगा। तो गाइज, अब मैं बात करता हूं जो असेसमेंट फॉर लर्निंग, जो एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है B.Ed 2nd year के बच्चों के लिए, उसके लिए हम लोग बात करते हैं कि कौन-कौन से जो टॉपिक हैं वो आपके एग्जाम में आ सकते हैं और कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक इस साल एग्जामिनर आपको दे सकता है। तो गाइज, असेसमेंट फॉर लर्निंग के लिए मैं आपको बता देता हूं कि सबसे पहले एक जो क्वेश्चन या एक कॉन्सेप्ट जो आपका यूनिट से बनता है गुड असेसमेंट टूल, या तो ये आपका छोटे स्मॉल यानी कि जो शॉर्ट राइट आंसर में आ सकता है, या फिर ये 16 नंबर में भी आ सकता है कि भाई गुड असेसमेंट टूल क्या है, इसके टाइप्स क्या है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, और ये स्कूल लेवल पर बच्चों के लिए, टीचर के लिए क्यों जरूरी है कि जो गुड टूल असेसमेंट है उसके लिए क्या इंपॉर्टेंट चीज है। तो ये वाला कॉन्सेप्ट भी थोड़ा सा माइंड में आप रखना। अगला है tools and technique of evaluation, जो मूल्यांकन है, इवैल्यूएशन को क्या बोलते हैं, मूल्यांकन। जैसे बच्चों को हम लोग जैसे ग्रेडिंग सिस्टम में डिवाइड करते हैं और उनका मूल्यांकन करते हैं, बच्चों के नंबर कितने आए, वो बच्चा कैसा है, वो सारी की सारी क्या है टूल्स उसके क्या है और उसकी टेक्निक क्या है इवैल्यूएशन की। यानी कि ये पूछ सकता है आपसे, जब आप स्कूल टीचर हैं और बच्चों को इवैल्यूएशन कर रहे हैं तो कौन-कौन से टेक्निक है आपके पास और कौन से टूल्स हैं जिसके कारण बच्चों को क्या है आप उनको मतलब इवैल्यूएशन कर सकते हैं। तो ये वाला कॉन्सेप्ट भी थोड़ा सा आपको पढ़ना है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अगला है क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव जो असेसमेंट है आपका, ठीक है। क्वालिटी मतलब जो क्वालिटी जिसमें गुणवत्ता होनी चाहिए, और जो क्वांटिटी है जो बहुत ज्यादा मात्रा में क्वांटिटी होता है उसके लिए जो आपका एक असेसमेंट है वो क्या है। तो दोनों में डिफरेंस भी आपसे पूछा जा सकता है या दोनों को सेपरेट सेपरेट भी जो है शॉर्ट जो चार चार नंबर के जो क्वेश्चन आते हैं उसमें भी क्या है एग्जामिनर आपसे पूछ सकता है। तो अगला हम लोग बात करेंगे जैसे एक या तो रिवाइज ब्लूम टैक्सोनॉमी, ये वाला कॉन्सेप्ट जो गाइज हमेशा लगभग एग्जाम के अंदर रहता है, और ये जो ब्लूम टैक्सोनॉमी है इसका बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। वीडियो में बताऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, इसकी एक सेपरेट वीडियो भी आप लोगों को मिलेगी हर टॉपिक की आगे आने वाले टाइम में, तो इसको जरा सा फोकस जरूर करना कि जो, अ, रिवाइज ब्लूम टैक्सोनॉमी है उसका पूरा कॉन्सेप्ट क्या है और वो किस लेवल पे क्या है वर्क करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसको जरूर आप जो है अपने एग्जाम की प्रिपरेशन में शामिल करेंगे।
अगला आपका शॉर्ट नोट्स में आपसे पूछा जा सकता है कि कॉरिलेशन क्या है, मतलब डिफाइन कॉरिलेशन चार नंबर में भी आ सकता है या फिर इस ये बड़े में भी आ सकता है कि what do you mean by, what is the meaning of correlation और इसके प्रकार क्या है और इसकी इंपॉर्टेंस क्या है और ये क्यों जो है जरूरी है स्कूल लेवल पर टीचर के लिए। तो ये वाला जो कॉरिलेशन है इसको भी थोड़ा सा आपको स्टडी करना है। अगला है एक जो प्रोबेबिलिटी जो कर्व होता है, जैसे जो चार्ट में जो बनते हैं ना, जैसे वो वाला, तो प्रोबेबिलिटी जो कर्व है ये हमेशा जो क्वेश्चन है, जहां तक आज तक मैंने जो एक सर्वे किया है, जो मैंने एग्जामिनेशन के पैटर्न को देखा है, तो ये हमेशा शॉर्ट में ही आपका आता है, बड़े क्वेश्चन बहुत कम दिया जाता है, बट इस साल इसकी आने की उम्मीद है, तो इसको भी थोड़ा सा क्या है आप अच्छे तरीके से प्रिपरेशन करेंगे। उसके बाद आपका क्या है जो आपसे स्मॉल में पूछ सकता है एग्जामिनर कि भाई सेमेस्टर सिस्टम क्या है, ठीक है, जो सेमेस्टर सिस्टम है, या फिर इसके बियॉन्ड आपसे पूछा जा सकता है जो ग्रेडिंग सिस्टम है वो क्या है, ग्रेडिंग सिस्टम की इंपॉर्टेंस क्या है, या जो आपका सेमेस्टर सिस्टम है इसका माइनस पॉइंट क्या है, इसके प्लस पॉइंट क्या है, या फिर इंपॉर्टेंस क्या क्या है किसकी, सेमेस्टर सिस्टम की और ग्रेडिंग सिस्टम की। तो ये वाला चार नंबर में जरूर आएगा। देखिए बहुत सारे बच्चे इसको नहीं पढ़ पाते हैं, पर जब सोलह नंबर के क्वेश्चन आपके बनते हैं ना तो इसमें लिखना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि बहुत सारी बातें जो गाइस वो रोटेट होके बार बार एग्जाम के अंदर वही आती हैं। जो बच्चे एग्जाम देंगे वो चीज को समझेंगे, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट बहुत मतलब बड़ा नहीं है, छोटा सा कॉन्सेप्ट है, इसमें सोलह नंबर में कहाँ लिखा जाए, पर एग्जामिनर कभी कभार इसको सोलह नंबर के अंदर क्या है डाल देता, तो इसलिए दोनों तरह से इसकी प्रिपरेशन आप लोगों को करके चलनी है। अगला है आपका पूछ सकता है आपसे ग्रुप क्या है, कॉन्सेप्ट ऑफ असेसमेंट और मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन। ये वाला जो क्वेश्चन है गाइस, इसका जो देखो आपसे पूछ सकता है कि असेसमेंट क्या है, ये स्मॉल में भी पूछा जा सकता है और बड़े में भी पूछा जा सकता है, और इसके बाद जो आपका मेजरमेंट है वो भी आपसे अलग पूछा जा सकता है, और आपका जो इवैल्यूएशन है वो भी अलग पूछा जा सकता है। कई बार एग्जामिनर क्या करता है, ये तीनों कॉन्सेप्ट को एक ही क्वेश्चन के अंदर क्या डाल देता है कि उसमें पूछा जाएगा कि भाई what is what do you mean by assessment, comma लगा के आपका मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन, इनके टाइप क्या है, इनकी इंपॉर्टेंस क्या है। ये वाला क्वेश्चन हमेशा 16 नंबर के एग्जाम में आपका आ सकता है, इसको भी थोड़ा सा आप प्रिपेयर करेंगे, ठीक है गाइस। उसके बाद जो है रेमेडियल टीचिंग, देखो रेमेडियल जो टीचिंग है ना वो एक अलग, जैसे जो जब जब फर्स्ट ईयर में आप लोग थे, जो लर्निंग एंड टीचिंग का आपका सब्जेक्ट था, तो वहां भी जो टीचिंग के टाइप थे, तो उसके बाद जो रेमेडियल टीचिंग था ना वो कॉन्सेप्ट वहां भी था, बट यहाँ पर जब असेसमेंट फॉर लर्निंग आप पढ़ेंगे तो उसमें थोड़ा सा अंतर हो सकता है। तो इसीलिए जो रेमेडियल टीचिंग है इसको भी थोड़ा सा हिंट लेके चलना, ये भी कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में आ सकता है। या फिर स्मॉल में आपसे और भी पूछा जा सकता है कि आज के टाइम में जैसा आपको पता है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी स्टार्ट है, ठीक है, दो हज़ार बीस से वो लागू है, काफी कॉलेजेस के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर उसको लागू कर दिया गया है। तो जो क्रेडिट बेस्ड सिस्टम जो है ना, आपका जो क्रेडिट सिस्टम है, क्रेडिट बेस्ड जो सिस्टम आपका, उसके बारे में भी क्या है एग्जामिनर इस साल सोलह नंबर के अंदर आपका क्वेश्चन पूछ सकता है। अमूमन जो क्रेडिट बेस्ड सिस्टम जो क्वेश्चन बनता है वो छोटे में बनता है, बट इस साल डेफिनेटली कहीं ना कहीं बड़े में सोलह नंबर में क्या है इसको पूछा जा सकता है। तो सोलह नंबर के हिसाब से आप क्रेडिट बेस्ड सिस्टम को तैयारी करना।
उसके बाद क्या है, अचीवमेंट टेस्ट आपका क्या है। अचीवमेंट टेस्ट जो है वो आपका कभी कभार छोटे नंबर में भी आता है, चार नंबर में, और कभी कभार मैक्सिमम टाइम ऑफ जो अचीवमेंट जो टेस्ट है उसको सोलह नंबर में क्या है एग्जामिनर देता है। तो गाइस कुछ बेसिक से कॉन्सेप्ट जो आपकी चार यूनिट थे ना उसके हिसाब से मैंने क्या है आपको बताया है। अब इसके अंदर जो श्योरिटी है वो ऑलमोस्ट सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हैं, जो घुमा फिरा के वहीं आते हैं। अब थोड़ा सा जब आप अपनी स्टडी करने को बैठोगे ना तो इनको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से पढ़ना, क्योंकि ये वाले जो कॉन्सेप्ट हैं आपके, अगर आपने सीटेट का एग्जाम नहीं दिया है या किसी भी स्टेट के टीचर का टेस्ट अगर आपने नहीं दिया है तो वहां से भी क्वेश्चन इसके अंदर आते हैं। तो जब आप इस क्वेश्चन को ईमानदारी से पढ़ोगे ना तो ये दो आपकी हेल्प करेगा। एक तो आपको बीएड में अच्छे नंबर दिलाएगा, दूसरा जब आप किसी भी स्टेट का टेट का एग्जाम देंगे या सी टेट देंगे तो वहां भी ये घुमा फिरा के आपके क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि जो असेसमेंट फॉर लर्निंग है वो बीएड और टीचिंग के बेस पे बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। तो वहां से कॉम्पिटेटिव एग्जाम के अंदर और जो बीएड आप अपनी एक जो प्रोफेशनल जो कोर्स कर रहे हो, जो डिग्री, वहां पर दोनों तरह से चीज आती है। जो समझदार एग्जामिनर होगा वो दोनों चीजों को मिक्सअप करके आपको देता है ताकि बच्चों की जो एबिलिटी है उसको पता लगाया जा सके। तो उम्मीद करूंगा गाइस जो आज मैंने कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक आपसे डिस्कस किए हैं आप इसको अच्छी तरह से पढ़ोगे और अपने डे रूटीन लाइफ में इसको आप रेगुलर बेसिस पे स्टडी भी करोगे, क्योंकि जून में आप लोगों के any how first week off आपके जून में एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। तो उससे पहले आपकी जो प्रिपरेशन है उसको अच्छे तरीके से करो। अगर नहीं टाइम है तो फिर भी थोड़ा बहुत आपको पढ़ना बहुत जरूरी है, एकदम ब्लैंक जाना आपके एग्जामिनेशन सेंटर में बिल्कुल ठीक नहीं है। तो आशा करूंगा वीडियो आपके लिए अच्छा रहेगा। वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज इसके लिए लाइक शेयर एंड कमेंट, और मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में गाइस। तो till then bye, take care guys, मुस्कुराते रहना। Thank you.